राधे राधे दोस्तों, रसोई घर का तवा कभी धन की कमी नहीं होने देगा। नंबर एक, खाना बनाने के बाद खाली चूल्हे पर तवा ना रखें। गैस बंद करने के बाद तवा कभी भी उसके ऊपर ना छोड़ें। नंबर दो, काफ़ी लोगों की आदत होती है कि शाम का खाना बनने के बाद वह तवे को धोते नहीं हैं। आपका ऐसा करना अन्न को अपमानित करने के समान माना जाता है। शाम का खाना बनाने के बाद तवे को हमेशा धोकर और सुखाकर ही रखना चाहिए। गंदा तवा और कढ़ाई का प्रयोग नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, यदि घर में पति या बच्चे नशे की लत से शिकार हैं तो इसका मतलब यह है कि घर में बर्तनों को रखने का तरीका सही नहीं है। राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा ऐसे ही ना रखने दें, उसे धोकर ही रखें। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़ें। नंबर चार, सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखें, उस पर नमक डाल दें। गर्म तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष दूर होता है। नमक सादा होना चाहिए, उसमें मिर्ची या हल्दी ना हो। नंबर पाँच, तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाएं उसे गाय या कुत्ते को दें। यह नियम बना दें। पहली रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए, इससे घर में विपदा नहीं आती। साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है। नंबर छः, घर में जब तवे का उपयोग ना हो तब उसे ऐसी जगह रखें कि वह सबकी नज़र में ना आए। तवे पर बाहरी लोगों की नज़र बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए। तवे को साफ कर अंदर की ओर रखें। नंबर सात, तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। नंबर आठ, तवा और कढ़ाई जहाँ पर रखा खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखना चाहिए। नंबर नौ, तवे को कभी भी गैस के ऊपर रखकर नहीं छोड़ना चाहिए। चूल्हे पर काम खत्म होने के बाद तवा भी हटा दें। नंबर दस, गर्म तवे पर कभी भी पानी ना डालें, क्योंकि इससे निकलने वाली आवाज़ आपके जीवन में मुश्किलों का कारण बन सकती है। नंबर ग्यारह, तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें, क्योंकि यह आपकी किस्मत का प्रतिबिंब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी चमकेगी। नंबर बारह, तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखे नुकीली चीज़ों से ना खुरचें। नंबर तेरह, तवे या कढ़ाई को कभी भी झूठा ना ना ही उस पर जूठी चीज़ें रखें।